तो अब मैं यहाँ से तो कुछ कह नहीं सकता हूँ। लेकिन चलो अब लोग मंदिर वंदिरों में जाने लगे तो ठीक बात है। मंदिर में आदमी तभी जाता है जब अपने को संकट में समझता है।
तो क्या कांग्रेस संकट में है?
बस कांग्रेस तो उत्तर प्रदेश में तो संकट में है ही।
अच्छा मोदी ने अभी एक मुहिम चलाई है, मैं भी चौकीदार।
हम्म।
बड़ी चर्चा है इस पे, इसको आप कैसे लेते हैं?
अच्छा कौन नहीं जानता कि मोदी जी ने कोई न कोई मोदी जी हर बार नई चीज़ कहेंगे। आदमी जब आरोप लगाने लगे तो उन्होंने काट के लिए कहने लगा, मैं भी चौकीदार। तो चौकीदार हो तो चोरी कैसे हो गई? बैंकों की चोरी हो गई, अरबों रुपया बाहर विदेशों में चला गया और चौकीदार, चौकीदारी करते कहाँ रहे फिर? अगर चौकीदार हैं तो चौकीदार अपने कर्तव्य का निर्वाह नहीं कर सके।
अभी शिवपाल जी ने कल एक लिस्ट जारी की है, उसमें उन्होंने अपने आप को खुद ही फिरोजाबाद से अधिकृत प्रत्याशी घोषित कर दिया। आप कैसे देखते हैं?
वे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं एक पार्टी के, वो कहीं से भी चुनाव लड़ सकते हैं।
तो अब चाचा भतीजे की लड़ाई चुनाव में सामने देखी जाएगी।
अब ये जो लड़ाई होगी ये सैफई परिवार में कभी ऐसा नहीं हुआ।
अरे चुनाव में क्या परिवार अरिवार की बात नहीं है। चुनाव तो देखिए ऐसा है कि हमारे उत्तर प्रदेश में ही सुचेता कृपलानी मुख्यमंत्री थी, आचार्य कृपलानी हमारी पार्टी के वरिष्ठ नेता थे, अलग अलग पार्टियों में थे, पति पत्नी।
थोड़ी देर पहले मायावती जी ने ये घोषणा की है कि वो चुनाव नहीं लड़ेंगी।
वो चुनाव लड़ना नहीं है इसलिए नहीं लड़ रहे हैं क्योंकि वो उनको न केवल उत्तर प्रदेश बल्कि मध्य प्रदेश और राजस्थान, छत्तीसगढ़ जैसे राज्यों में जहाँ उनकी पार्टी का काफ़ी जनाधार है, वहाँ से उनके एमपी भी जीत के आएँगे, वहाँ भी प्रचार के लिए जाना है। और जब कैंडिडेट कोई बन जाता है तो, तो अपना थोड़ा सा उस क्षेत्र को देखना पड़ता है। मतदाता का ये आकांक्षा होती है कि वो साहब हमारे यहाँ नहीं आए, हमारे यहाँ नहीं आए, ये दिक्कत होती है। सिर्फ ये बात है, उनका जब ज़रूरत पड़ेगी तो चाहे जहाँ से चुनाव लड़ देंगे।